मैं देखे कोरोना संक्रमन के बीच आज देश भर में बक्री इद मनाई जा रही है लॉक्टाउन के चलते इद पर आस साम मोहिक नमाज नहीं होगी मध्यप्रदेश में ईद को लेकर सरकारनी गाइडलाइन भी जारी करती है कुरोना वाइरस के संक्रमन के बेज बक्री इद के मौके पर जानवरों की कुर्बानी को लेकर मध्यप्रदेश सरकारनी गाइडलाइन चारी की है गाइलाइन की मताबिक कुर्बानी केवल नीजी जगाओं पर ही दी जा सकती है साथी कुर्बानी की दौरान पांस से जादा लोग एकटा नहीं हो सकते हैं एद की दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना आनिवार्य होगा तो सोशल डिस्टंसिंग के साथ एक दूसरे को बधाई दी जा रही है कुछ तस्वीरे देखे हमें मिल रही है लेकिन फिर भी कई ने कई भीड बहुत जादा दिखाई दे रही है अलाकि सामुहिक जगे पर कहा गया है कि नमाज नहीं अता करें चलिए अहांब देख लेते हैं कि एच फट्सकड़ में कैसी तस्वीरे देखने को मिली स्टेट एडिटर धनमेंदर जैस्वाल हमारे साथ इस खबर पर जुड़ जुड़ जुग है धनमेंदर जी एक तरफ कुरुना काल है और दूसरी तरफ देशवर में इद मनाई जा रहे हैं ये बताएं कि वहां पर किस तरीके का नजारा देखने को मिला क्या नमाज अता की गई हिफाज़त के साथ जी इस समय हम रायपूर के राजा तलाव इलाके में है जो मुस्लिम बहुले लाका माना जाता है यहां नुरानी मस्जिद के साबने खड़े और मैं अपने केमरामें डियोगे साथ से कहूंगा कि वो दिखाए कि मस्जिद पूरी तरीके से बंद गेट पर तला लगा हुआ है और यहां किसी को भी आने की जाज़त नहीं दी गई है आसपास चहल पहल जरूर है लोग आसपास है लेकिन मस्जीद में आकर के नमाज अता करने की जाज़त किसी को नहीं है फोर्स तैनात की गई है फोर्स यहां पर तैनात है और इस बात को सुरिशीत करने के उपाय कि गए हैं कि कोई भी मस्जीद में आका के नमाज ना पढ़ है मस्जीद में नमाज पढ़ने की यहाँ चुक्ड याजत नहीं है लिहाजा मस्जीद का ताला भी नहीं खुला है हाला कि आसपास जो इलाके हैं वो जरूर खुले हुए हैं सरकार ने सुबा दसबे तक बजार खुला रखने के अनुमती दी है तो मांसमुटन के दुकाने भी खुली हैं फल सब्जी के दुकान खुले हुए हैं और जो बकरीद में लगने वाली जो चीज़ें हैं उन सेवई कि मस्जीद में नमाज आता करने की अज़ाजत नहीं है लोगों से अपील की गई है कि अपने घरों में रहा करें और बकरीद के जो तेवार है उसको सोसल डिस्टेंसिंग के साथ नियमों का पालन करते हुए बहुत ज्यादा लोगों को मिलने जुलने की अनुमती भी नही मस्जीदों में इकठा नहीं हो तो इसका पालन चतिरण के राइपूर में किया जा रहा है जी करिश्मा में इद का त्योहार मनाया जा रहा है हाला कि पुलिस बल भी तैनाद है कि जोरान कई अगर ऐसा देखने को मिले की काफी जादा भीड़ हो तो पुलिस बल वहां पर तैनाद कर दी गई है तो सोशल डिस्टेंसिंग के साथ लोग एक दूसरे को इद की बधाई दे रहे हैं और ये जो गाइडलाइन जारी की जा रहे हैं कि सार्वजवनिक जगहों पर न जाएं नीजी कारिकरम में ही शामिल हो लेकिन कहीं कहीं हाला कि इसका असर देखने को मिला की भीड़ देखने को मिली ऐसे में बहुत जरूरी है कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जिहत और सरामती पूरी तरह से सुरच्छित हो अच्छी हो और जिस तरह का संकट है और जिस तरह का कोरोना का संकट आज पूरी दुनिया के सामने है उसकी वज़े से इबादत तो हो रही है लेकिन हिफाज़त के साथ और जो हिफाज़त के साथ अबादत है उसमें उसमें कमी नहीं है